नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel sharemarket analysis में। दोस्तों यहां पे मैं आप सभी के साथ टोटल आठ चीजें शेयर करूंगा बाजार को लेकर, जिसमें से पांच स्टॉक स्पेसिफिक हैं और तीन बड़े ट्रिगर्स हैं बाजार के लिए जो आपको कल से मार्केट में होते हुए दिखेंगे। पहले ट्रिगर्स को कवर करते हैं, फिर Stocks को कवर करेंगे। और ये मेरी आज की सेकंड लास्ट वीडियो है। वैसे तो मैंने यहाँ पे जो Stocks पिक करे हैं वो ऑलरेडी वो Stocks हैं, हो सकता है इन्हीं में आपकी क्वेरीज हो, बट अगर आपकी कोई अलग क्वेरी है किसी अलग स्टॉक को लेकर, किसी भी चीज को लेकर, प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। लास्ट वीडियो के बाद जो आएगी वो आपके कमेंट्स पे ही आएगी। एंड अगेन आप सभी का दिल से धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों के कॉन्ग्रेचुलेशन अभी भी आ रहे हैं हंड्रेड के के लिए। तो ठीक है, अभी दो दिन हो गए हैं ऑलरेडी हंड्रेड के को हुए, उसके लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। अच्छा, स्टॉक स्पेसिफिक बात करने से पहले मैं आपको ट्रिगर्स बता देता हूं। पहला और सबसे बड़ा ट्रिगर भारतीय बाजार के हिसाब से कल के सेशन में वो है भारत का CPI Inflation आने वाला है और मार्केट की एक्सपेक्टेशंस जो है वो अराउंड 6.4% की है। ये अक्टूबर महीने में 6.77% पे था, उससे घटकर नवंबर में 6.4% पे आना चाहिए, दिसंबर का जनवरी में आ जाएगा। ठीक है, पहला ट्रिगर ये है। सेकंड है यूएस इन्फ्लेशन, यानी कि अमेरिका का इन्फ्लेशन का डाटा भी आना है। उसकी बात करें तो जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो अराउंड 7.3% की हैं। लास्ट यानी अक्टूबर महीने में जो है इन्फ्लेशन 7.7 पे था, नवंबर में 7.3% का अनुमान है मार्केट का। थर्ड जो इंपॉर्टेंट ट्रिगर है वो है फेड की मीटिंग है थर्टींथ फोर्टींथ दिसंबर को, जहां पे फेड लगभग इस बार 50 बेसिस पॉइंट से रेट हाइक कर सकता है। कंटिन्यू चार बार 75 बेसिस पॉइंट से रेट हाइक के बाद ये ऐसा होगा कि अब एक बार थोड़ा रेट हाइक में स्लो डाउन देखने को मिलेगा 50 बेसिस पॉइंट का। बाकी मेन होगा कमेंट्री को सुनना, जेरोम पॉवेल साहब क्या बोलते हैं वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अब आते हैं स्टॉक स्पेसिफिक। तो यहां मैंने जो Stocks चुने वो Tata Steel, Tata Power, IEX, Jubilant FoodWorks और IT Stocks. यही मेरे हिसाब से आपकी भी क्वेरी होंगे, अलग है तो कमेंट करिए। एक चीज और बोलना चाहूंगा मैं आप सभी को, अगर आपने हमारे साथ अभी तक टेलीग्राम पे आप नहीं जुड़े हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, काफी लोग पूछते हैं भाई लिंक कहाँ है, टेलीग्राम पे कैसे जुड़े, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Join Telegram करके मैंने आपके लिए लिंक दिया, उस पर क्लिक करेंगे आप डायरेक्टली हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे आ जाएंगे। अब पहले बात करते हैं Tata Steel। तो पूरे मेटल्स की बात करूं तो यहां पे आपने एक फॉल देखा है, एक प्रॉफिट बुकिंग देखी है, मैं इसे करेक्शन भी नहीं कहूंगा, हो सकता है थोड़ी सी और चले। Tata Steel में ट्रेडिंग व्यू है तो 107, 105 के अराउंड आता है, तो वो एक खरीदने की राय होगी वहां पे ट्रेडिंग पर्पज से। केवल आपका एक छोटा सा एसएल होगा डेढ़ रुपए का, 103.50, 104 का स्टॉप लॉस रख के आप खरीदारी करें। 109, 113 दोबारा से आपके लिए टारगेट्स होने चाहिए। इन्वेस्टमेंट पर्पज से Tata Steel अभी मुझे पसंद नहीं आता है। अगर नीचे गिरता है किसी भी रीजन से 95, बड़ी दूरी बोल रहा हूं मैं, आता है तभी लें, अदरवाइज इग्नोर करें। वैसे भी लॉन्ग टर्म में Tata Steel का कुछ अच्छा हिसाब किताब रहा नहीं है, ज्यादा बड़ा पैसा उसने बनाया नहीं है। नेक्स्ट Tata Power को लेकर काफी सारी क्वेरीज हैं। Tata Power एक ऐसा स्टॉक है जो पिछले 11 महीने से लोगों को दुखी करने के अलावा कुछ नहीं कर रहा है, तो चाहे तो छोड़ दें इस स्टॉक को, या फिर आप मेरे हिसाब से तो लॉन्ग टर्म निवेशक हैं तो आप दो सौ रुपए का एक स्ट्रिक्ट एसएल रखें और बने रहें। जब तक 200 के ऊपर है आप अपने पास रखिए, 200 के नीचे छोड़िए, दोबारा 200 के ऊपर आए दोबारा खरीद लो। जब तक 200 के ऊपर है तो उसमें ऊपर के आसमान खुले हुए हैं, हो सकता है 250, 300, 350, 400 कुछ भी हो जाए। मुझे पता है अभी ये बात बड़ी लग रही है, लेकिन 2021 एंड में ना सब कह रहे थे भाई 400 हो जाएगा 2022 में, अब नहीं हुआ तो सबको बुरा लगने लगा, क्योंकि 200% के रिटर्न अभी भी हैं स्टॉक के। दो साल के रिटर्न देखोगे तो एक साल में खराब हुआ है स्टॉक, ठीक है। नेक्स्ट IEX, ये अभी एक रेंज प्ले कर रहा है और नीचे की रेंज इसकी खुली हुई है, ऊपर की रेंज बंधी हुई है। जब तक लॉन्ग टर्म में 165 के ऊपर क्लोजिंग नहीं देता तो थोड़ा सा नेगेटिव ही है। जो कंपनी ने बायबैक दिया वो भी बिल्कुल पॉजिटिव नहीं था, वो भी खराब था। इतना छोटा बायबैक का क्या फायदा है, आप तो नाम के लिए बायबैक कर रहे हो, वो भी ओपन मार्केट से कर रहे हो, पब्लिक को क्या फायदा होगा इसमें, एक परसेंट का भी बायबैक नहीं कर रहे। तो मेरे हिसाब से बायबैक एक बेकार चीज थी IEX के केस में, और स्टॉक का प्राइस भी बेकार है। हो सकता है ट्रेडिंग पर्पज से 155, 158 आ जाए, इन केस अगर आता है तो वहां निकलने की राय दूंगा मैं तो। 165 के ऊपर बुलिश होऊंगा, थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम बनेगा, वहां खरीदने की राय होगी, लेकिन अभी थोड़ा नेगेटिव ही दिखता है। जुबिलेंट फूडवर्क्स की, फूडवर्क्स की बात करें तो यहाँ पे जुबिलेंट फूडवर्क्स को लेकर काफी सारे लोगों की क्वेरी है, एंड मैंने आपके साथ एक चीज और बोली थी, मेरी पोर्टफोलियो में भी है, यहाँ कहीं ना कहीं पिज्जा कारोबार में इनका मोर देन 50% का मार्केट शेयर है, मोनोपोली प्ले करता हूं मैं, और ये एक एफएमसीजी में आता है, तो मुझे लगता है इस तरीके कारोबार आगे ग्रो करते हैं। बट हाँ ठीक है, अभी नेगेटिव दिख रहा है, काफी समय से नेगेटिव है, मैनेजमेंट जब से चेंज हुआ है, रिजाइन दिया था एमडी और सीईओ ने, तब से स्टॉक गिर ही रहा है कंटिन्यू। इस स्टॉक की बात करें, नीचे में आपको ब्रेकडाउन हुआ है स्टॉक में, 520, 510 के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। अगर वो लेवल्स आते हैं तो वहां लेने की राय होगी, अदरवाइज ये स्टॉक यहीं कहीं रुक जाना चाहिए 533 रुपीज पे, जो कि स्टॉक ने डबल बॉटम फॉर्म कर रखा है। तो अगर 530, 532, 33 पे रुकता है तो ठीक है, अदरवाइज 520 की तरफ स्टॉक चल देगा। ये ट्रेडिंग पोजिशनल बात करें तो मैं आपसे कहूंगा होल्ड करें इस स्टॉक को, स्टॉक खराब नहीं है, आगे चल के आपको डेफिनेटली पैसा बना के देगा ये स्टॉक। IT Stocks को लेकर काफी सारी क्वेरीज हैं, मुझे पता है। फ्राइडे में जो गिरावट देखी वो आपके दिमाग में काफी सारे सवाल ला रही हैं। एक सिंपल सा जवाब दूंगा, ट्रेडिंग पोजीशन खाली कर दें, इन्वेस्टमेंट पोजीशन में गिरावट में एक्यूमुलेट, एवरेज और बॉटम फिशिंग करें, सिंपल सी राय है। शॉर्ट टर्म में थोड़ी ये सेलिंग प्रेशर बढ़ सकता है और जो प्रॉब्लम्स हैं वो थोड़ी और जो इस हिसाब से गिरावट हुई वो ऐसा लगता है तो यहाँ से तीन, दो, दो, तीन, तीन परसेंट और गिरेंगे स्टॉक्स, लेकिन उसके बाद आपको लेने के मौके ढूंढने चाहिए। कुछ भी बदला नहीं है, कुछ भी खराब नहीं है, आगे का व्यू बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है और अच्छा है। तो ये मेरी वीडियो होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.